नमस्कार मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है जोतिश क्यानी यूटुब चैनल पर मैं आशी शर्मा आज आपको बताऊंगी कि आखिर क्यों मनाया जाता है वसंत पंचमी का त्योहार शास्त्रो के अनुसार इसी दिन मा सरस्वती का जन्म हुआ था वसंत पंचमी के दिन मा सरस्वती हातों में पुस्तक, वीना और माला लिए श्वेत कमल पर विराजमान होकर प्रकट हुई थी इसलिए इस दिन मा सरस्वती की पूजा की जाती है वसंत पंचमी में से वसंत रितु का शुरुवात होती है सनातन धर्म में मा सरस्वती की उपासना का विशेश महत्व बताया गया है क्योंकि ये ज्यान की देवी है मान्यता है कि वसंद पंचमी के दिन मा सरस्वती की पूजा करने से मा लक्षी और मा काली का भी आशिरवत प्राप्थ होता है पंचांग की अनुसार माक शुकल पंचमी 25 जनवरी 2023 की दोपहर 12 बच कर 34 मिनिट से होगी और 26 जनवरी 2023 को सुबह 10 बच कर 28 मिनिट पर समाप्थ होगी ऐसे में उदियाती थीक के अनुसार इस साल वसंद पंचमी 26 जनवरी 2023 को मनाई जाएगी वसंद पंचमी के दिन को श्री पंचमी और सरस्वती पूजा के नाम से भी जाना जाता है इस दिन मा सरस्वती की पूजा आरजना की जाती है मा सरस्वती को ज्यान संगीत कला और विज्यान और शिल्प कला की देवी माना जाता है यह दिन विद्या आरंब और अक्षर अभ्यासम के लिए भी काफी शुब माना जाता है इसलिए आज के दिन माता पीता अपने बच्चों को माता सरस्वती के आशिरवात के साथ विद्या आरंब कराते हैं यह तियोहार हिंदू कलेंडर में पंचमी तिती को मनाया जाता है, ऐसा बताया जाता है कि जिस दिन पंचमी तिती सूर्योदय और दोपहर के बीच में व्याप्त रहती है उस दिन को सरस्वती पूजा के लिए उप्युक्त माना जाता है। सरसों की खेत लहराते हैं वसंत रितु की आने से पेड़ पौधे फल फूल खिलने लगते हैं और कई जगह पर इन दिन पतंग बाजी भी की जाती है पंजाब छेत्र में इसे वसंत के पाचवे दिन पतंग उड़ा कर मनाया जाता है इस दिन देवी सरस्वती की पूजा की ज दिवस भी कहा जाता है इसके लिए इसे मा सरस्वती को जन्वदिन के उपलक्ष में मनाया जाता है इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है हिंदू धर्म की मान्यताओं की अनुसार जब ब्रह्मा जी ने श्रिष्टी की रचना की थी तब हर तरफ शांती और व्याप्त ही थी क रही कोई ध्वनी नहीं सुनाई पड़ रही थी उस समय भगवान विश्णू की आग्या से ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल से जल लेकर धर्ती पर छड़का जिससे एक अद्वुच शक्ती एवं चतुरवच हातों वाली नारी का अवतार हुआ जिनके हातों में वीना माला पुस्तक इतियादी थी और जब उन्होंने ब्रह्मा जी के कहने पर वीना बजाई तो हर तरफ संसार में ध्वनी फैल गई तब ब्रह्मा जी ने वीना की देवी को सरस्वती के नाम से पुकारा जो की ज्यान और संगीत की भी देवी कहलाती है इसी कारण इस दिन मा सरस्व पुजा को लेकर एक बहुत ही रोचक कता है कता कुछ इस प्रकार है कि वसंत पंचमी के एतिहासिक महत्सव को लेकर यह मानता है कि श्रिष्टी रचियता भगवान ब्रह्मा ने जीवों और मनुष्यों को रचना किये थी तथा ब्रह्मा जी जब श्रिष्टी की रचना कर रहे थे उस संसार में देखते हैं तो चारो और सुनसान निर्जन धी दिखाई देता है एवं वातावरण बिल्कुल शांत लगता है जैसे किसी की वानी ना हो यह सब करने के बाद भी ब्रह्मा जी मायूस उदास और संतुष नहीं थे तब ब्रह्मा जी ने भगवान विश् आती के रूप में चतुरबुजी चार भुजाओ वाली एक सुन्दर इस्त्री प्रकट हुई उस डेवी के वीणा दूसरे हात में मुद्रा और बाकी अन्ने हातों में पुस्तक और माला थी ब्रह्मा जी उस इस्त्री के वीणा बजाने के लिए अनुरोथ करते हैं देवी के वीना बजाने से संसार के सबी जीव जन्तूओं को वानी प्राप्त होती है उस पल के बाद देवी को सरस्वती कहा गया है उस देवी ने वानी के साथ साथ विद्या और बुद्धी इसलिए वसंथ-पंचमी के दिन घर में सरस्वती की पुजा की जाती है अर्था दूसरे शब्दों में वसंथ पंचमी का दूसरा नाम सरस्वति पूजा भी है देवी सरस्वति को बागेश्वरी भगवती शारदा वीना वाद्नी और बाग०ेवी भी अनेक Update अर। पूजा जाता है वसंत पंचमी को लेकर एक पौरानी कता भी है वसंत पंचमी को लेकर एक पौरानी कता इस तरीके से है कि कभी कालीदास से भी जुड़ी है ऐसा कहा जाता है कि कालीदास जी उनकी जब पत्नी उनको त्याग कर चली गई थी तब दुखी होकर वे नदी में ड आलिदास का जीवन बदल गया और वे महाग्यानी हो गए अगर आपको वसंत पंचमी की ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब कमेंट अवश्च करिए जन्ब कुनली बनवाना चाहते है या अपने कोई भी समस्या का समाधान पाना चाहते है तो नीचे दियेगा नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं धन्यवाद